नमस्कार दोस्तों स्वागत है आपका इस कारेकर में जिसका नाम है सिकर्टस आप जैमस्टोल जानी रत्लोकार हैसे में संसा दोस्तों मैं रामान एस्टोल जैमस्टोल एक्सपोर्ट आज हम बात करेंगे कई बार आप अपना होरुस्कोप किसी एक्सपोर्ट किसी एस्टोल पंडित जी को दिखाते हैं और वो आपको बताते हैं कि आपका आने वाला समय बहुत कोल्टन पिरियेट है इसमें तो ये हो जाएगा वो हो जाएगा पैसा मिल जाएगा गाड़ यहां बंगलो बंदा भी बड़े अच्छे मूर में आ जाता है वाके वास ही है जैसा होने वाला है क्योंकि प्रडिक्शन जो कर रहे हैं वो जहर सी बात है और उसको देख कर ही कर रहे होंगे अब माल लेते हैं किसी ने 2019 में प्रडिक्शन लिए उनको बताया गया उन्होंने अपना प्रोस्कोप चेक कर वाया और बताया गया 20 जैनुवरी से जब 20 स्टार्टिंग से यह आपका बहुत अच्छे समा होने वाला है यह हो जाएगा वो हो जाएगा लेकिन किसी कारण वर्ष वो सारी चीज़े उल्टी होने शुरू हो गई है किसी कारण वर्ष जो आपके सपने थे वो चूर होने शुरू हो गई है तो दोस्तों बंदा बहुत ज़्यादा डिप्रेस हो जाता है यह तो मैंने च्छोटा सा आपको एग्जेंपल बताया है क यह सब्केंगें को 5-5 साल हो गए 10-12 साल हो गए, वो तो यह सोच रहे थे हैं कि पता नहीं क्या हो जाए लेकिन वो सारा उल्टा वुल्टा होना शिरू हो गया। ये कैसे होगा इसमें कौन सी किसकी गलती है जा तो एस्टोलोजन को पता नहीं है जा फिर हो सकता है आपका होरुसको तो कहीं गलत नहीं है क्योंकि देखे मैं यहां पर किसी को specific target नहीं कर रहा कि ऐसा लोजर की गलती हो सकती है जा आपका होरुस को भी गलत हो सकता है क्योंकि क्या होता है mostly मैंने देखा है 70% जो होरुस को बने हुए है पुराने गलती ही बने हुए है उसमें लगन तुला होता है लिकव रिस्चिक देते है लगन मेश होता है लिकव टॉरस देते है तो यहां पर क्या होता है एक आद दो मिनट के चक्र में बहुत बड़े बड़े changeies आ जाते है तो ऐसा कैसे हो सकता है इसको कैसे सही किया जा सकता है कुन से ऐसे रास्ते हैं कुम से ऐसे टेप्स हैं जिसको हम फॉलो करेंगे और वाकिए वो जो समय गलत चर रहा है उसको अच्छे से आगे और बेटर और अच्छा कर पाएंगे दोस्तों बता दो कई बार नीम हकीम खत्रे जान कुछ गलत जिनको एस्तॉलोजी के बार में ABCB का भी नहीं बता वो भी लगे हुएं वो सब को बता रहें क्यों उसका कारण क्या है उनको ये लगता कि पता नहीं हमें कितना ग्यान है कितनी नॉलेज है देखिए मैं आपको फिर से बता रहा हूँ एक्सपोर्ट जो होता है वो अपनी जिन्दगी डेडिकेट कर देता है उस कारे को उस विद्या को उस साइंस को और अभी किसी को छे मिने आट मिने हुए होते वो क्या करेगा वो तो सिर्फ और सिर्फ आपको अपना प्रेक्टिस दिखाने के चकर तो दुस्तों क्या होता है कि कई बार वो अपना काम चलाने के चक्र में आपको फटा-फट गलत इंफर्मेशन आपको दे देते हैं अभी मैं नाम नहीं लेता उनका बहुत ही अपने आपको वह पता नहीं क्या है तोप समझते हैं मेरे पास उनका कम से कम दस से पंद्रह ऐसे कस्टमर आयोंगे जिनों जिनको ने टोटली गलत अरतन डलवाएं इतने गलत अरतन मतलब मेश लगन को धनू रची को नीलम बापरे कोई सोच ही नहीं है कुछ समझ ही नहीं है ऐसे गलत चीज़ों को देखेए अब एक बंदा मरीज है पेशन्ट है उसको क्या पता भीगया है उसने क्या खाना है क्या होतो चाओता है मैं सही हो जाओं सही होने के चक्कर में वो और बिगड जाता है तो मैं यहां पर बता दू अगर आपके साथ आपके प्रिवारिक स्रचर के साथ यह सेम प्रॉब्लम चल रही है आपको भी बताया गया था लेकिन प्रेडिक्शन गलत आपको भी बताया गया था लेकिन वो चीज़े नहीं हो रही आपको भी बताया गया था कि रतन ये पहनी है लेकिन वो रतन काम नहीं कर रहे तो माइडियर मैं आपको यहाँ पे बता दू अगर ऐसी सिच्वेशन में आप भी निकर रहे आपके फैमिली के मैंबर्स भी निकर रहे तो पामिस्त्री दौरा सबसे पहले जाने कि वाकई दोनों चीज़े आपस में मैच करती है मिस्मैच तो नहीं हो रही होरोसकूप कुछ बुल रहे आपकी हाथ की लकीरे कुछ बुल रहे ये वो होरोसकूप है जो भगवान ने दे रखा है मैं आपको फिर से बता रहा हूँ यह वो होरस्कोप है जो पुद्रत ने आपको गिफ्ट कर रखा है और यह चलता फिरता होरस्कोप है जो 24 इंटी 7 आपके साथ चल रहा है इनको पहले मैच करवाई सेकंडी गलत रतन आपने पहन रखा है तुरंट उतार दे रतन अगर आपका फाइदा नहीं कर रहा है तो यह ना सोचिएगा कि रतन कुछ समय बाद मेरा फाइदा करेगा कभी नहीं होगा वो गनत रतन चाइनीज भी हो सकता है डुप्लिकेंट भी हो सकता है और आपको रेक्मेंटेशन भी गलत मिल सकती है तो मैं यहाँ पर बता देना चाह रहा हूँ ऐसी कोई भी चीजों से आप बचिए एस्टालोजी कहीं किसी परकार के कोई मित पैदा नहीं करती कोग गलत भरांतियां पैदा नहीं करती एस्टालोजी आपको स्पोर्ट करती है हैल्प करती है और हाँ दूस्टों एक और चीज मैं साथ में जोड देना चाह रहा हूँ लैब टेस्टेट सिर्टिफिकेट जरूर साथ में लेना है यह नहीं कि ऐसे ले लेना है इन्फोमेशन बहुत चोटी फायदे बहुत बड़े अगर आप हमरे से जोड़ना चाहते हैं आपको करना क्या पड़ेगा अभी के अभी यूटिब चैनल को सब्सक्राइब करिए ट्विटर इंस्टा फेस्टुक और आफेमॉल टीवी चैनल्स के उपर बाइदा नेम आफ रमन मुलोत्रा मुझे फालो कर सकते है और यह जो नमबर देख रहे हैं इस नमबर के उपर वाटसेप भी है आप अपना नाम डिटो पर छोड़ दें आने की जरूरत नहीं है घर बेठे आप जान सकते हैं आप अपनी फैमिली मेंबर्स के बारे में भी जान सकते हैं कौनसा रतन कौनसा उपाय आपके लिए बना है और हाँ दोस्तों टिक टॉक के उपर भी हम आ चुके हैं और वहाँ जाएए रमन मुलोत्रा लेखेंगे तो आपको एवरी डे छोटे छोटे चोटे टिपस आने शिरू हो जाएगे जो आपके लिए बहुत ज़्यादा फाइदे मन्द हो गया तो इससे उमित के साथ मेल तो बहुत जल तब तक के लिए नमस्कार धनेवर आपनाइस दे